अस्सलाम वालेकुम। मस्जिद में मेरा क्यूट सा स्टूडेंट मिल गया। टड़ान। बाद इफ्तार के लिए दस्तरखान सजा। तो आप सभी को Ramzan का बहुत बहुत मुबारक हो। रोजा हो तुम हो जी? सुबह से कितने बार खाई है इधर? हाँ, तीन बार खा के रोजा हो। हम जिस मस्जिद में नमाज़ पढ़ने जा रहे हैं वो बहुत पुरानी मस्जिद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग के साथ ये भी सहरी की हैं और थोड़ी देर पहले इनका हो चुका है अब इफ्तार। तो ये घरारी का ज़मीन है। तुम रोजा है?
हाँ।
इतना तैयार हो क्या आया है जी?
वीडियो बनाना।
असर का तो मैं चला गया असर मैं कैसा लग रहा हूँ? अब जा, इसको तो आप लोग जानते ही हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? सबसे पहले तो आप सभी को Ramzan का बहुत बहुत मुबारक हो। और आज का vlog भी इसी टॉपिक पे है Ramzan के। और अभी मैं जा रहा हूँ चांद देखने, तो देखते हैं कि क्या निकला हुआ है या नहीं। दूर दूर तक कहीं नहीं दिख रहा है, बट इंतज़ार करते हैं, देखते हैं कब तक दिखता है। अभी तो सनसेट हो रहा है। तो गाइस चांद दिख चुका है। ये टाइम देख रहे हैं आप लोग, हो रहा है छः बज के पच्चीस मिनट और अभी सनसेट गया है तो चांद दिखा है। ये सामने रहा, मोबाइल कुछ ज़्यादा ही सस्ता है ना ये, हाँ यही है, ये ये रहा। मोबाइल उतना महंगा वाला नहीं है गाइस कि दिखे, बट हमें तो दिख गया है। तो ये कंफर्म कि आज Ramzan का पहला डे नाइट है, सॉरी आज से तरावी शुरू होगी। फिर मिलते हैं आप लोगों को तरावी में। ये गाइस यहाँ से दिख जा रहा है क्लियर। चांद देखने के बाद टाइम हो गया ऐसा का, तो हम ऐसा के लिए तैयारी करने निकल गए। वज़ू किए, वज़ू करने के बाद फिर हम निकले मस्जिद के लिए। ये मेरा घर है, आप लोग तो जानते ही हैं मेरे घर को, तो मैं डेली ब्लॉग में अपलोड किया था। उसके बाद हम निकले मस्जिद के लिए। ये मस्जिद के रास्ते जाता है, मेन रोड है ये मस्जिद का, जहाँ पे हम लोग जा रहे हैं मस्जिद में नमाज़ पढ़ने के लिए। हम जिस मस्जिद में नमाज़ पढ़ने जा रहे हैं वो बहुत पुरानी मस्जिद है। मैं बताया भी था कि कब की मस्जिद है। ये बहुत पुराना मस्जिद समझ लीजिए, राजा महाराजाओं के टाइम का है। और मैं कभी इसका दिखाऊंगा आप लोगों को कितना पुराना मस्जिद है। उसके बाद हम गए तो जमात शुरू होने वाली थी, नमाज़ पढ़ा। उसके बाद तरावी का इंतज़ार कर रहे थे, तरावी का इंतज़ार किए, फिर हम नमाज़ पढ़े। नमाज़ पढ़ने के बाद फिर हम गए घर के लिए। ये मस्जिद को सजाया गया था, लाइटिंग की गई थी मस्जिद को। उसके बाद हम निकल गए, नमाज़ पढ़ के चले गए घर के लिए। फिर जाके खाना खाया, फिर सो गया। फिर फजर का टाइम हो गया, फजर में जगह सहरी करने के लिए।
नींद खुलने के बाद सीधे बेड से उठा, बेड से उठने के बाद सीधे गया मुंह धोया, मुंह धोने के बाद फ्रेश हुआ, फिर दातून किया यानी मिसवाक किया, उसके बाद मैं गया नीचे सहरी करने।
चलते हैं नीचे सहरी करते हैं क्योंकि अम्मी इंतज़ार कर रही हैं, तो उनको सुकून मिल जाए। मैं अगर सहरी नहीं करूँगा तो फिर उन्हें लगेगा कि भूखा रह गया। तो चल के पहले सहरी करते हैं, उनको भी सुकून दे देते हैं।
मैं नीचे गया, सहरी का टाइम दिखाया, दिखाने के बाद मैं अपना सहरी किया जो मैं खाता हूँ। मैं बेसिकली यही खाता हूँ, दूध और चिवड़ा, मुझसे ज़्यादा खाया नहीं जाता। फिर खाने के बाद मैं गया नमाज़ पढ़ने मस्जिद में, फ़जर का फ़जर का नमाज़ पढ़ा और पढ़ने के बाद फिर आके कुरान पढ़ा। ये थी मस्जिद, हमारी बगल की मस्जिद है ये। इसमें नमाज़ पढ़ने के बाद फिर मैं निकला, निकलने के बाद गया सीधे घर, घर पे जाके फिर पढ़ा कुरान। कुरान पढ़ने के बाद फिर मैं गया छत पे।
औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल मुनाफिकूना वल मुनाफिकातु बअज़ुहुम मिन बअज़।
कुरान पढ़ने के बाद मैं बताया था छत पे गया तो छत पे गया तो वहाँ पे सनराइज़ हो रहा था, तो उसका मैं व्यू का वीडियो बनाया था और ये रहा आपके सामने सनराइज़ का व्यू। और ये एक ऐसा जॉब है जो मैं मुफ्त में करता हूँ, फ्री में।
तो सुबह सुबह का मेरा ड्यूटी लगा हुआ है इनको घुमाने का। ये है मेरे भांजे जिनका नाम है नबील एहतेशाम, और इनका ड्यूटी लगा हुआ है मुझे घुमाने का। ये किसी के गोदी में नहीं जाते सिवाय मेरे, उनको चाहिए कि मैं इनको घुमाऊँ। और ये क्या किए थे, सहरी में उठे थे हम लोग के साथ, ये भी सहरी किए हैं। और थोड़ी देर पहले इनका हो चुका है अब इफ्तार। सोचिए कितना जल्दी इनका रोज़ा हो रहा है। अभी वही ड्यूटी है कि घुमा रहा हूँ मैं इनको।
फिर कुछ देर के बाद मैं निकला गांव, तब तक रास्ते में मुझे बाइक अपना गंदा दिखा तो वो मैं बाइक को धुलवाया। फिर आगे निकला तब तक मुझे मिल गया जाम। छावनी का ओवरब्रिज के पास जो ढाला है वहाँ पे जाम लगना ही लगना है। फिर जब जाम क्लियर हुआ तो मैं निकला गांव के लिए, गांव पहुंचा। गांव पहुंचने के बाद जो सामान लेने गया था मैं उसको लिया और फिर घर आया। ये है पलाकी का साग जो मैं ले जाऊंगा, मेरे खेत में है।
ये हमारा सामान रेडी है, जो चीज़ें हम लेने आए थे गांव से वो लेके जा रहे हैं। क्या क्या ले जा रहे हैं वो अभी बताऊंगा। अगर ये चीज़ें हम नहीं ले जाए तो फिर हमें ख़रीद के खाना पड़ेगा, तो इसलिए हम लेने आए हैं। और ये हमारा घर है पीछे जो दिख रहा है आपका, मतलब ये ज़मीन छोड़ा हुआ है, घर उधर है। गांव में तो दो दो ज़मीन होता है ना, एक घरारी बोलते हैं और एक घर बोलते हैं। तो ये घरारी का ज़मीन है जो कि अब हमारे हिस्से में है, तो यहाँ पे घर बनेगा अच्छा से। ये है, इसमें है तोरी जिससे तेल बनेगी, और ये है आलू।
ये है बाइक जिससे हम लेके जाएंगे। ओवर ब्रिज जो मेरे घर के रास्ते पे पड़ता है और वो छावनी का मस्जिद था। फिर मैं नहा के निकला पढ़ाने पढ़ाने जाने के लिए और तब तक मुझे एक और काम मिल गया मसाला को पिसवा के लाने के लिए। फिर मैं मस्जिद गया, मस्जिद जाके नमाज़ पढ़ा एक बजे का जोहर का, और जोहर के नमाज़ पढ़ने के बाद गया पढ़ाने। ये है मेरा स्टूडेंट, छोटा सा नन्हा सा प्यारा सा क्यूट सा स्टूडेंट।
अस्सलाम।
कस के बोलो।
सलाम
हम्म, तुम रोज़ा है?
हाँ।
कितने बार खाया है?
पापा
पांच बार खा चुका है। अच्छा, तो तुम्हारा पाँच का रोज़ा हो गया। सहरी कब किया है?
अभी।
अभी अभी तुम सहरी किया है? अच्छा। उसके बाद फिर मैं दूसरे स्टूडेंट को पढ़ाने निकला। इतना तैयार हो क्यों आया है जी?
वीडियो बना
वीडियो बनेगा इसलिए। चलो बताओ, अपना नाम बताओ पहले।
समीर आलम।
सलाम किया है सबको?
सलाम
हम्म, वेरी गुड। बताओ रोज़ा क्यों रहते हैं?
फर्ज है।
फ़र्ज़ है। और रोज़ा में क्या क्या करते हैं?
सुबह उठ को सहरी खा के जाते हैं, नमाज पढ़ के आके कुरान शरीफ पढ़ के सो जाते सो जाते हैं। फिर जोहर के बाद नमाज पढ़ के फिर असर की नमाज पढ़ पढ़ लेते हैं। मगरिब में इफ्तार करके नमाज मगरिब का नमाज पढ़ लेते हैं।
पढ़ाने के बाद टाइम हो गया असर का, तो मैं चला गया असर का नमाज़ पढ़ने छोटी मस्जिद में। वहाँ पे मुझे नमाज़ मिल गया। नमाज़ पढ़ने के बाद फिर मैं गया दूसरे स्टूडेंट को पढ़ाने जो एक लास्ट रह गया था। कमेंट में बताओ मैं कैसा लग रहा हूँ। सलाम करो दोनों।
अस्सलाम।
क्या नाम है जी तुम्हारा? और तुम्हारा?
सिदरा।
वेरी गुड। रोज़ा हो तुम लोग?
हाँ।
रोज़ा हो तुम हो जी? सुबह से कितने बार खाई है सीधरा?
तीन बार।
तीन बार खा के रोज़ा हो। और तुम जी?
तीन बार।
तुम भी तीन बार खाया है। तीन बार खा के कौन रोज़ा रहता है जी? तीन को रोज़ा कर लिए एक दिन में? हाँ,
नहीं।
नहीं हुआ है। अच्छा, कब होगा? मगरिब में होगा। मगरिब में तुम लोगों का होगा।
हाँ।
रोज़ा में क्या क्या करते हैं?
नमाज पढ़ते हैं, खाते हैं।
और नमाज पढ़ते हैं और खाते हैं तीन बार। बोलो सर का चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए।
सब्सक्राइब कर दीजिए।
हम्म हम्म ये कौन है जी? बोलो अस्सलाम वालेकुम। हम्म रोज़ा है जी? है। बोलो क्या हुआ है?
टूट गया कर
कौन तोड़ा है? तुम तोड़ी है?
नहीं, आपकी तो दिया।
हाँ जी सिदरा, तुम तोड़ी है। हाँ।
टूट गया। टूट गया।
अच्छा, ये रहा फल मुंह के लिए, गोश्त है और फल है, तो काटिए आप लोग।
टूट गया।
तो ये सब चीज़ें जो दिख रही हैं आपको, कुछ बन चुका है और कुछ बनने वाला है। स्पेशल चीज़ ये है जो मैं उस वक्त आपको दिखाया था ना, यही मैं लाया गांव से, साग। इसको साग बोलते हैं। इसको तो जानते हैं घुगनी है। ये है लाई, सॉरी चिवड़ा और ला, चिवड़ा और बादाम। एंड ये गोश्त के लिए है रखा हुआ अभी। ये तो जानते हैं प्याजी बनेगा इससे। ये है खीर जो कि बन चुका है। ये सारे जब क्या कहते हैं उसको दस्तरखान पे आएगा ना तब और अच्छा लगेगा। ये है आपका मालपुआ जो कि अभी निकल रहा है, जस्ट जस्ट गरम गरम। ये है रूह अफ़ज़ा, इसको तो आप लोग जानते ही हैं, इंडिया का फेमस शरबत रूह अफ़ज़ा। हर मुसलमान इसको यूज करता है इफ्तार के लिए, यानी शरबत पीने के लिए, जबकि सब कोई जानता है कि इसका नुकसान है, इसको पीने के बाद ज़्यादा नींद लगता है, लेकिन फिर भी सारे लोग इसको यूज़ करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि अगर रूह अफ़ज़ा ना हो शरबत में तो फिर मज़ा ही नहीं आता है। चलिए फिर इसको मैं बनाता हूँ और शुरू करते हैं इसको बनाने का रेसिपी। रेसिपी तो जानते ही है कितना ईजी होता है। हो चुका है गाइस शरबत रेडी। और ये जानते हैं ना क्या होता है गार्निशिंग और पता नहीं क्या होता है, बहन बता रही है कि ये भी डाला जाता है, तो मैं ये डाल रहा हूँ ऊपर से। ये रहा टड़ान, आपका शरबत रेडी है। आइए और पी लीजिए, मैं दावत देता हूँ आपको शरबत का।
उसके बाद इफ्तार के लिए दस्तरखान सजा, सारे चीज़ जो जो आइटम मेरे घर पे बना था वो लगा, और फल वल जो थे वो सब इस पे थे। फल क्या क्या है आप लोग देख लीजिए। और जो बना था उसमें था खीर बना था, मलपुआ, पलाकी के साग का प्याजी था, घुगनी, लाई, ये सब थे। फिर हम इंतज़ार कर रहे थे अजान का ताकि हम इफ्तार कर सके। इफ्तार करने के बाद फिर हम गए मस्जिद, और मस्जिद में जाके हमने मगरिब का नमाज़ अदा किया। यहाँ पे होता है हमारा Ramzan का फर्स्ट डे का ब्लॉग कंप्लीट। मस्जिद में मेरा क्यूट सा स्टूडेंट मिल गया जो नमाज़ पढ़ रहा था, तो इसके नमाज़ पढ़ने का तरीका मुझे काफ़ी अच्छा लगा तो वीडियो बना लिया। फिर नमाज़ पढ़ने के बाद मैं निकला घर के लिए ताकि मैं एडिटिंग कर सकूं, और उसके बाद मैं किया वीडियो को अपना एडिट। एडिट करने के बाद तो आपको पता ही है क्या होता है, अगर एडिट नहीं करता तो आप लोग देखते नहीं, तो एडिटिंग यानी हो चुकी है। तो मिलते हैं आप लोगों से अगली ब्लॉग में। जज़ाकल्लाह खैर, अस्सलाम वालेकुम। दुआओं में याद रखिए, वीडियो को शेयर कीजिए।